एक वो दौर था जब हम विदेशों से गेहूं इंपोर्ट करते थे और आज हमें कहते हुए अपार हर्ष प्रतीत हो रहा है कि हमारे देश के किसान और कृषि वैज्ञानिकों के सम्मिलित प्रयास से वो दिन आ गया है कि हम गेहूं उत्पादन में दुनिया में दूसरे पायदान पे हैं और दुनिया के कई देशों में गेहूं एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। साथियों, आज हमारा जो चर्चा का विषय रहेगा वो विषय ये रहेगा कि अपनी लागत को बढ़ाए बगैर हम किस तरीके से गेहूं की अच्छी उपज ले सकते हैं, नंबर एक, और नंबर दो, हम गेहूं की फसल में क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहले मैं गेहूं का आठ सूत्र मैं आपको बताना चाहूंगा। मेरा पहला राय यह है, आठ राय आप कह सकते हैं। मेरा पहला राय यह है, बीज बोएं अनाज नहीं। मेरा दूसरा राय है, क्षेत्र के लिए सिफारिश की हुई बीज की प्रजाति की ही चयन करें। आज जो बीज हमारे हरियाणा में अच्छा पैदावार देगा, जरूरी नहीं है वो हिमाचल में भी अच्छा पैदावार दे। आ, तो इसके लिए आप नजदीकी कृषि विज्ञान केंद्र या कृषि विभाग में जाकर संपर्क करें और इसकी जानकारी लें। मेरा तीसरा राय है, सही समय पर निर्धारित मात्रा में बीज की बिजाई करें। सही समय बोले तो आप देखिए जो प्रजाति आपने लिया है, अगेती है, पछेती है, उसी समय आप इसकी बिजाई करें। मेरा चौथा राय है, बीज शोधन करके जरूर बोएं। मैं इसके बारे में अभी आप लोगों से चर्चा करूंगा। मेरा पांचवा राय है, फसल को कोई खाद न, खाद जमीन को दे, जमीन को फसल को देगा। हो सकता है मेरे इस खेत में डीएपी चाहिए, उस खेत में हो सकता है पोटास चाहिए, हो सकता है उस खेत में कुछ और खाद चाहिए। तो मृदा परीक्षण के आधार पर जैविक और रासायनिक खादों के एक संतुलन बनाएं और सही मात्रा में सही तरीका से उर्वरक का प्रयोग करें। मेरा अगला राय है, पहला सिंचाई। सिंचाई एक बहुत ही महत्वपूर्ण है। पहला सिंचाई 21 से लेके 24 दिन के बीच में करें। और खाद कैसे किस खेत में डालना है, पानी लगाने से पहले, पानी लगाने के बाद में, इसके बारे में मैं अभी चर्चा करूंगा। तो ये मेरा अगला राय है। मेरा अगला राय यह है, समुचित कीट बीमारी तथा खरपतवार की प्रबंधन करें। और मेरा आखिरी राय आपके लिए ये है, सही समय पर फसल की कटाई तथा सुरक्षित उसकी भंडारण जरूर करें। तो ये मोटी मोटी बात आई। अब आइए एक एक करके बारीकी में इसके बारे में मैं चर्चा करता हूं। अब आइए बीज शोधन के बारे में बात करते हैं। हमारा बीज शोधन करने के पीछे जो मेन पर्पस रहता है कि आज मान लीजिए ये मेरा एक गेहूं का दाना है, अगर इस गेहूं के दाने में इस बीज के अंदर ही अगर कोई बीमारी है तो ये बीमारी हमारे फसल के अंदर आ जाएगी। तो हम ये बीज को बीज जनित बीमारी से बचाने के लिए हम बीज शोधन करते हैं। दूसरा बीज शोधन करने का पर्पस रहता है कि जमीन में जहां पे ये बीज गया है, अगर वहां पे कोई फंगस है तो फंगस इसको जो हमारा छोटा सा जब पौधा जब निकल के आ रहा है उस समय हमारा पौधा के ऊपर ये कोई नुकसान ना कर सके, इसके लिए हम बीज शोधन करते हैं। साथियों, बीज शोधन करने के लिए हम क्या क्या ले सकते हैं अगर गेहूं की बात करें तो, तो आइए गेहूं की बीमारी के बारे में समझते हैं। देखिए, flag smut, loose smut, kernel bunt और येलो रास्ट, ये गेहूं की मुख्य बीमारियां हैं। इसमें से जो फ्लैगी स्मार्ट और लूज स्मार्ट है ये सीड बॉर्न डिजीज है, कर्नल बांट ये पार्शियली सीड बॉर्न डिजीज है। तो इन बीमारियों से हमारी गेहूं को बचाने के लिए और उसकी अच्छी जर्मिनेशन लेने के लिए हम क्या करते हैं, इसको बीज शोधन करते हैं। बीज शोधन करने के लिए मैं दो रसायन बताऊंगा। एक बैबिस्टिन आप ले सकते हैं, कार्बनडाजिम, बैबिस्टिन से आप बीज शोधन कर सकते हैं, दो ग्राम प्रति आ, आ, किलो बीज। चूंकि वेटेबल पाउडर फॉर्मुलेशन है, पानी में हल्का सा इसका घोल बना के उसके बाद हमारा बीज शोधन किया जाएगा। ये तो रही बेबिस्टिन की बात। अब आइए दूसरी एक मैं बहुत अच्छी एक फंजीसाइड का मैं बात करूंगा आप लोगों से। इसका टेक्निकल है टीब्यूकोनाजोल टू परसेंट डीएस। डीएस बोले तो dry seed treatment. Tebuconazole market में आपको रेक्सिल नाम से मिलेगा, ट्रीट नाम से मिलेगा, विभिन्न नाम से मिल सकता है। लेकिन याद रखना, अगर आपने टीब्यूकोनाजोल टू परसेंट डीएस लिया है तो ये डीएस फॉर्मुलेशन में इसमें किसी भी कीमत पे पानी मत मिलाइएगा। दूसरी बात है, इसकी डोज मात्र एक ग्राम प्रति किलो बीज है। याद रखना, ये बीज को कलर करना हमारा उद्देश्य नहीं है। यहाँ पे ये जो बीज जहां से अंकुरित होगा, अगर हल्का सा धुआं भी उसका टच हो गया तो टीब्यूकोनाजोल अपना पूरा रिजल्ट दिखाएगा। तो ये तो रही आपका बीज शोधन फंजीसाइड से करने की राय। अब आइए कीड़े से उसको बचाने के लिए हम क्या करेंगे, हम इमिडाक्लोप्रिड 48% एफएस और थाइमिथोक्सरम 30% एफएस, ये दोनों एफएस फॉर्मुलेशन में आता है। आप आ, इस इससे भी बीज शोधन कर सकते हैं। तो दोनों को मिला के अगर आप बीज शोधन करेंगे तो बीज को हम बीमारी से और कीड़े से दोनों चीजों से हम अपना सुरक्षित कर सकते हैं। चाय का दो कप लिए हैं, प्लास्टिक के कप लिए हैं और इसमें बीज शोधन करके दोनों का हम डिफरेंस आप लोगों को दिखा रहे हैं। जिसके अंदर हमने बीज शोधन नहीं किया है, देखिए उसके जो पत्तियां हैं, पत्तियां हल्का पीलापन लिए दिखाई दे रही है। उसकी जो जड़ें हैं, जड़ें देखिए कमजोर दिखाई दे रही है, थोड़ी सी दिखाई दे रही है। लेकिन जहां पे हमने बीज शोधन किया है वहां पे देखिए जो हमारी पत्तियां हैं, पत्तियां थोड़ी चौड़ी हैं, काली दिखाई दे रही हैं और जो जड़ें हैं, जड़ें बहुत अच्छी आपको दिखाई दे रही हैं। तो इसलिए मैं राय दूंगा बीज शोधन करके बोए। मैंने जो देखा है, गौर किया है, जितने हम गोष्ठी में हम गए हैं, किसानों से मिले हैं, हमारे देश में मुश्किल से पांच परसेंट गेहूं उगाने वाले किसान हैं जो शायद बीज शोधन करते हैं। इसलिए बीज शोधन का राय मैं जरूर दूंगा आपको। इसमें बहुत कम खर्चे में आप अपनी फसल से अच्छा पैदावार ले सकते हैं। मैं सिंचाई के बारे में बात करूंगा, लेकिन सिंचाई से पहले एक और जरूरी बात करूंगा, यूरिया कब लगाना है। यहाँ पे हमारे किसान साथी बड़े भ्रमित हो जाते हैं, पानी लगाने से पहले लगाना है ना बाद में लगाना है। देखिए ये कई चीजों पे निर्भर करता है। हमारा खेत बलुई है ना हमारे खेत चिकनी है, यानी सैंडी सॉइल है ना हेवी सॉइल है, ये तय करेगा मेरे को यूरिया पानी लगाने से पहले लगाना है ना पानी लगाने के बाद लगाना है। अगर आपका खेत सैंडी है यानी बलुई जमीन है तो मैं वहां पे राय दूंगा पहले पानी लगाएं, पानी लगाने के बाद जब ओट आ जाए तब वहां पे यूरिया लगाएं। अगर आपका हैवी सॉइल है तो मैं राय दूंगा पहले यूरिया लगाएं और उसके बाद उसके अंदर पानी लगाएं। लेकिन याद रखिएगा, आज अगर मैंने यूरिया लगा दिया तो रात होने से पहले हमारे खेत में पानी लग जाना चाहिए। उसका कारण क्या है, रबी के सीजन के दौरान रात में ओस पड़ती है। जब सूखे खेत के अंदर, जैसे ये खेत हमारा सूखा पड़ा हुआ है, इसके अंदर अगर आज हमने यूरिया डाल दिया और किसी कारणवश तो मैंने दो दिन बम्बा नहीं आया, नहर नहीं आया, पानी का साधन नहीं रहा, तो क्या होगा, हमारा यूरिया जो है वो अमोनिया गैस बनकर उड़ जाएगा, हमें यूरिया का भरपूर रिजल्ट नहीं मिलेगा। ये रही यूरिया लगाने की बात। अब आइए पानी लगाने की बात।
साथियों, हमने एक चीज गौर किया है कि किसान पानी लगाने में बहुत लेट करते हैं। लेट क्यों करते हैं? उनका मानना है कि साहब हमारा जो हम जब खेत खेती करते हैं तो हम खेत को टुकड़ों में विभाजित नहीं करते हैं, बहुत बड़ा हम खेत बना लेते हैं और जब बड़ा खेत बना लेते हैं तो जब हम पानी लगाते हैं तो किसी एक साइड में जहां से पानी की हमारी शुरुआत हो रही है वहां पे ज्यादा पानी लग जाता है, तो ज्यादा पानी लगने के नाते हमारे गेहूं के अंदर पीलापन आ जाता है। इसलिए हमारे देश के आम जो किसान भाई, मैंने देखा है कई राज्यों में, खासतौर से नॉर्थ इंडिया में मैंने देखा है किसान काफी लेट पानी पानी लगाते हैं। मैं पानी लगाने का राय दूंगा ठीक 21 दिन के माथे पे, 21 से लेकर 24 दिन के बीच में पानी लगाना है। क्यों पानी लगाना है? क्योंकि इस समय उसकी खुराक लेने वाली जड़ें पैदा हो रही है, उसी समय उसको प्यास लगेगी। अगर उस समय हमने पानी दे दिया, हल्की सिंचाई मेरे को करना है। हमारे लिए चुनौती ये होती है खासतौर से नॉर्थ इंडिया में कि जहां पे हैवी सॉइल होता है वहां पे जब हम पानी लगाते हैं और खेत को अगर हमने मेड़ों से विभाजित नहीं किया है और थोड़ा ज्यादा जहां पे पानी लग जाता है वहां पे पीलापन आ जाता है, तो किसान घबराते हैं। मैं राय दूंगा खेत को टुकड़ा में विभाजित करें, इरिगेशन करने के लिए हल्का हल्का सा नाली बना दें और नाली बना के एक सार खूब हल्की सिंचाई करें इक्कीस दिन के माथे पे। उस समय जो खुराक लेने वाली जड़ें पैदा हो रही है उन जड़ों को जब पानी मिलेगा तो जड़ों का डेवलपमेंट अच्छा होगा। जड़ों का डेवलपमेंट अच्छा होगा तो क्या होगा, वो जो फर्टिलाइजर की जो इनपुट है, जो जमीन से जो खुराक वो ले रही है, वो खुराक अच्छी तरीके से ले पाएगी और खुराक अच्छी तरीके से ले पाएगी तो जो हमारा क्रॉप होगा, क्रॉप का जो फिजियोलॉजिकल स्ट्रेंथ होगा, चाहे वो इंटरनल हो चाहे एक्सटर्नल हो, वो बहुत अच्छा होगा, वो बहुत अच्छा। और जड़ें दूर तक जाएगी। देखिए जब जड़ें दूर तक जाएगी तो उसमें फुटेर अच्छा होगा, कल्ले ज्यादा होंगे, कल्ले ज्यादा होंगे तो जाहिर सी बात है उसके अंदर बालियां अच्छा आएगी, उसमें हमारा उपज अच्छा आएगा। तो ये एक मैं राय दूंगा कि 21 से 24 दिन के बीच में जरूर से जरूर पानी लगाएं। लगाना हल्की सिंचाई करके कैसे है वो आपको देखना है। आप जैसे मैंने बताया उसी तरीके से 21 से 24 दिन के अंदर हमें उसके अंदर हमें सिंचाई करना है, उससे हमारी उपज में काफी वृद्धि आएगी और अच्छी गुणवत्ता की हम पैदावार ले सकते हैं। आए दिन सुनने को मिलता है कि किसान साथी किसी न किसी मजबूरी से खेत के अंदर पुराड़ी जला रहे हैं। किसान इसके नुकसान के बारे में तो आपने बहुत जगह बहुत सारी चीजें पढ़ा है, सुना है, देखा है। आज मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। देखिए देखिए जिसमें खेत में पुराड़ी जलाई जाती है उसमें एक नीले कलर का फ्लेम जलता है, ये आपने गौर किया है। अगर रात के टाइम पे जल रहा है तो एक नीले कलर का फ्लेम जल रहा है और चाहे कितनों ही तेज आंधी आए, तूफान आए, कुछ भी हवा आए, वो तब तक नहीं बुझता है जब तक वो नीले कलर से जलता है, जल रहा है। जैसे वो लाल कलर में हो जाता है, हल्का सा हवा आते ही वो बुझ जाता है। ये जो नीले कलर से जल रहा है ये दरअसल हमारी खेत के अंदर से कई सारे पोषक तत्व हैं जो खत्म हो रहे हैं। जितने हमारे ज्वलनशील पोषक तत्व हैं, जो पोषक तत्व हैं जो ज्वलनशील है, वो सारे खत्म हो रहे हैं। अभी एक बाउल के अंदर मैं कुछ खास पोषक तत्व मैं रख रहा हूं और उसमें माचिस लगा के जला के दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए कैसे नीले कलर में ये जल रहा है। अब मैं यहाँ पे हवा दे रहा हूं, हवा देने के बाद देखिए ये नीले कलर किसी भी कीमत पर नहीं बुझ रहा है। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण यह है कि ये जो पोषक तत्व मैंने रखा था ये ज्वलनशील है, ये सारे के सारे खत्म हो जा रहे हैं। तो अगर हमने ऐसा काम किया है तो ये तब तक आग नहीं बुझा जब तक ये पोषक तत्वों को खत्म नहीं कर दिया। तो यही वो कारण है कि जहां पे पुराड़ी जलाई जाती है उन जगहों पे क्वांटिटी तो हो सकता है बढ़ा लिए, क्योंकि क्वांटिटी कैसे बढ़ेगी? अगर मैंने नाइट्रोजन, फॉस्फेट और पोटाश दे दिया तो हमारी क्वांटिटी बढ़ जाएगी, लेकिन क्वालिटी किसी भी कीमत पे नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि क्वालिटी बढ़ाने के लिए उसमें जो सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स है उसकी जरूरत पड़ेगी, जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है उसकी जरूरत पड़ेगी, और भी कई सारे तत्व होते हैं जो डायरेक्ट या इनडायरेक्टली हमारी फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी को मदद करते हैं, तो ये सारी चीजें खत्म हो जाते हैं। हमारे कई मित्र कीट हैं वो भी खत्म हो जाते हैं। तो इसके वजह से हमारी जो क्वालिटी होनी चाहिए वो क्वालिटी किसी भी कीमत पर नहीं होगा। याद रखिएगा, अगर क्वांटिटी लेना है तो नाइट्रोजन, फॉस्फेट, पोटास, और क्वालिटी लेना है तो जो सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स है कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर, साथ में iron, manganese, copper, zinc, boron, molybdenum, chlorine, ये सारी चीजें अगर हम देंगे, किसको देंगे? जमीन को देंगे। जमीन किसको देगा? फसल को देगा।
के ऊपर कुछ खास पोषक तत्व रखे हैं और इसके ऊपर मैं आग लगा रहा हूँ इस समय, और मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ इसमें क्या हो रहा है, कैसे ये नीले कलर में जलेगी ये मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। अभी यहाँ पे मैंने आग लगा दिया, इसके अंदर कुछ पोषक तत्व मैंने लिया है यहाँ पे, और इसके अंदर मैं आग अभी जला दिया। अभी वीर जी के हाथ में ये है। अब मैं यहाँ पे दिखाऊंगा ये किस तरीके से नीले कलर में जल रही है, अभी आप लोगों को दिखाई देगा। अब धीरे धीरे ये आग पकड़ रहा है। यहाँ पे देखिए बिल्कुल नीले कलर में जलती हुई नजर आ रही है, दिखाई दे रहा है। जब हम खेत में आग जलाते हैं तो देखिएगा बिल्कुल इसी तरीके से नीले कलर में हमें जलती हुई नजर आती है। तो इसमें क्या हो रहा है, मैंने यहाँ पे क्या लिया है, यहाँ पे मैंने सल्फर लिया है। आप लोगों को एक महक भी आ रही होगी इसकी। तो ये जो सल्फर है और जितने हमारे जलनशील जो हमारे ये है पोषक तत्व है वो सारे के सारे जल जाते हैं। हमारे बहुत सारे मित्र कीट होते हैं जो भी खत्म हो जाते हैं। और देखिएगा कितनी ही तेज हवा आए, आंधी आए, तूफान आए, जब तक नीले कलर में है नहीं बुझता है। हाथ से बुझाने का कोशिश करिए तो देखिए इसको कितना ही कोशिश कर रहे हैं, हाथ से बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं बुझ रही है। वहाँ से फूंक मार के देखिए तो बुझ रहा है कि नहीं। फूंक मार के भी देखिए कितनी तेज फूंक मारिए, देखिए नहीं बुझ रहा है। जब तक ये नीले कलर में है तब तक ये नहीं बुझेगा। तो मेरे कहने का मतलब है अगर हम खेतों के अंदर पुराड़ी जला रहे हैं तो हमारे पोषक तत्व खत्म हो जा रहे हैं। मेरा विनम्र निवेदन है कि किसी भी कीमत पे हम खेतों के अंदर पुराड़ी न जलाएं। इससे क्या होगा, हमारा जो फसल की क्वालिटी है, क्वालिटी अच्छी नहीं होगी। क्वांटिटी तो हम एनपीके से ज़्यादा हम कर सकते हैं, लेकिन क्वालिटी किसी भी कीमत पे अच्छा नहीं होगा।
देखिए ज़्यादा पैदावार तब होगा, क्वांटिटी तब बढ़ेगा जब हम उसके अंदर एनपीके लगाएंगे। लेकिन अगर मेरे को अच्छी गुणवत्ता का लेना है, क्वालिटी अगर हमें बढ़ाना है तो उसके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देना है। आप उसके अंदर जिंक जरूर डालिएगा अगर पिछले फसल में नहीं डाले हैं। मेरा एक वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं। सल्फर जब गुलाबी सर्दी का मौसम आए तब जो यूरिया लगा रहे हैं, यूरिया के साथ सल्फर कोट करके जरूर लगाइएगा, उसमें आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। गेहूं में जो येलो रस्ट आती है उसके बारे में एक डिटेल्स वीडियो मेरा इसी चैनल में है, आप उसे जरूर देखिएगा। उसके बारे में काफी जानकारी हमने देने का प्रयास किए हैं। आ, अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो वहां गेहूं के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा उसके बारे में भी एक वीडियो बनाया हुआ है। अभी तक मैंने जो चर्चा किया यहाँ पे लागत बढ़ाने की कोई बात नहीं आई, केवल मैंने तरीका को या समय को थोड़ा सा आगे पीछे किया। मेरा मानना है कि मेरे किसान साथी अगर इन बिंदुओं पर ध्यान देंगे तो शायद वो लागत को बिना बढ़ाए गेहूं के फसल के अंदर अच्छा उपज ले सकेंगे। आज बस इतना ही, बहुत जल्दी आपके साथ मेरी मुलाकात होगी एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।